Hello everyone, good morning all of you. नमस्कार सभी को। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और फिर से आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज के सेशन में हम लोग देखेंगे JPSC Mains का जो पेपर थ्री है, और पेपर थ्री में आप सभी जान रहे हैं हिस्ट्री और Geography है। तो जो Geography Geography वाला सेक्शन है उसमें हम लोग देखेंगे, पहला सेक्शन में दिया है फिजिकल Geography, ठीक है, और दूसरा सेक्शन में दिया गया है physical and human geography of India, ठीक है। तो इसमें जो पंद्रह वाला चैप्टर है और टॉपिक नंबर पंद्रह, तो उसको हम लोग आज देखेंगे, जो कि प्राकृतिक संकट, बाढ़, सूखा, चक्रवात से संबंधित है। तो आई होप सेशन आपको अच्छा लगेगा, और अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर और लाइक करना ना भूलें, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग देखिए प्राकृतिक आपदाएँ और बाढ़, सूखा और चक्रवात और भूस्खलन, इससे स्टार्ट करने से पहले हम लोग कुछ बेसिक इससे रिलेटेड कुछ कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग डिस्क्रिप्टिव रीडिंग करेंगे, ठीक है ना। अगर हम लोग इम्पोर्टेंट पॉइंट को देखेंगे प्राकृतिक आपदा से संबंधित, तो आप सभी जानते हैं कि प्राकृतिक में परिवर्तन सदैव होते रहते हैं। बिल्कुल जिन प्राकृतिक परिवर्तनों को दुष्प्रभाव मानव समाज पर पड़ता है उन्हीं प्राकृतिक आपदा कहते हैं, ठीक है। भारत में प्राकृतिक आपदाओं को प्राकृतिक प्रकोप भी कहा जाता है, ठीक है। अगर बात करें कि पृथ्वी के कंपन को क्या कहते हैं तो भूकंप कहते हैं, और भूकंप के जो तीव्रता को रिएक्टर पैमाने पर मापा जाता है। भारत में उत्तर पर्वतीय जो क्षेत्र है, उत्तर पर्वतीय क्षेत्र में भूकंप अधिक आते रहते हैं, आते हैं, ठीक है। समुद्र क्षेत्र से भूकंप आने पर सुनामी जो है लहरों की उत्पत्ति का खतरा रहता है। यह लहर उत्पन्न होने पर जो तटीय क्षेत्र में जो महानिवास महाविनाश लाती है, ठीक है। और भूकंप आने का आभास होते हैं तो होता ही है, मतलब भूकंप आने का जब आभास होता ही है तो घरों से बाहर निकलकर निकल जाना चाहिए, ठीक है। मिट्टी व चट्टानों की ढलान पर नीचे खिसकने की प्रक्रिया को भूस्खलन कहते हैं, ठीक है। भूस्खलन वर्षा ऋतु में अधिक होता है, अधिक आते हैं और वर्षा का जल मिट्टी का चट्टानों से स्नेहक का कार्य करता है। भारत में भूस्खलन की घटनाएँ हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में पश्चिमी घाट में अधिक होती है और भूस्खलन की परिवहन मार्गों व नदी मार्गों में रुकावट पैदा करती है। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं डिस्क्रिप्टिव में। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हम लोग देख लिए, ठीक है ना। तो चलिए हम हम लोग देखेंगे अभी प्राकृतिक आपदाएँ, ठीक है। परिवर्तन लगातार होते होने वाली जो प्रक्रिया है वो परिवर्तन प्रकृति में भी सदैव होते रहते हैं, ठीक है। जिन परिवर्तनों का प्रभाव मानव के हित में होता है उन्हें प्रकृति का वरदान कहा जाता है, लेकिन जब परिवर्तनों का प्रभाव मानव समाज के अहित रहता है, ठीक है, तो उन्हें प्राकृतिक आपदा कहा जाता है, ठीक है। जैसे जब वर्षा समयानुसार व मानव की आवश्यकता अनुसार होती है तो मानव में उन्हें वरदान मानता है। जब वर्षा अत्यधिक मात्रा में होती है तो वह बाढ़ के रूप में प्राकृतिक आपदा बन जाती है, जिसे अतिवृष्टि भी कहा जाता है। और यदि कम, बहुत कम वर्षा हो तो वहाँ जो है अनावृष्टि के रूप में प्राकृतिक आपदा बन जाती है। जिन प्राकृतिक परिवर्तनों का दुष्प्रभाव मानव समाज पर पड़ता है उन्हें प्राकृतिक आपदा कहते हैं। बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है। इसके बाद देखेंगे प्राकृतिक आपदा का संकट। प्राकृतिक आपदा का संकट बहुत ही बारीक अंतर है, ठीक है। प्राकृतिक आपदा और संकट में बहुत ही बारीक अंतर है। प्राकृतिक आपदा प्रकृति में कुछ ही समय में घट जाने वाली जो घटना है या परिवर्तन है, ठीक है, ऐसे घटनाओं के घट जाने के बाद मानव समाज में जिन समस्याओं का सामना करना पड़ता है वे समस्या संकट मानी जाती है। अगर हम लोग बात करेंगे डिजास्टर, तो जो फिर ये जो भाषा है यह फ्रेंच भाषा है। डिस, डिस का जो अर्थ है वह बुरा यानी बैड होता है, ठीक है, तथा एस्टर का जो अर्थ होता है सितारे होता है। अतः डिजास्टर दैट मीन्स इसका जो अर्थ होता है सितारे, सितारे बुरे होना, ठीक है। प्राकृतिक आपदा और डिजास्टर को प्राकृतिक संकट यानी हजार्ड भी कहा जाता है। भारत में प्राकृतिक आपदाओं को प्रकृति का प्रकोप भी कहा जाता है, प्रकोप भी कहा जाता है। प्राकृतिक आपदाओं के संकट, प्राकृतिक आपदाओं के कारण ही संकट का समस्या की स्थिति बनती है। और प्राचीन काल में प्राकृतिक आपदाओं को प्रकृति के साथ ही साथ की गई छेड़छाड़ के लिए प्राकृतिक द्वारा दिया गया दंड माना जाता है। प्राकृतिक आपदाओं की उत्पत्ति के कारण हम लोग देखेंगे कि किसी भी प्राकृतिक आपदा की उत्पत्ति के लिए कौन सा कारण जिम्मेदार है, इसे निर्धारित करना बहुत ही कठिन है। किसी भी प्राकृतिक आपदा के लिए एक नहीं अनेक कारण संयुक्त रूप से जिम्मेदार होते हैं। पृथ्वी की आंतरिक और बाह्य शक्तियों का प्रभाव कुछ आपदाओं को सीधे प्रभावित करता है, जैसे भूकंप, ज्वालामुखी। मानव ने प्राकृतिक संसाधनों का अविवेकपूर्ण विदोहन, अनावरण जारी रखा है। बढ़ती जनसंख्या की मांगों की पूर्ति हेतु भूमि उपयोग के स्वरूप में विकृति आ किया, ठीक है। फलस्वरूप वनों की विनाश, भूमि का क्षरण, जल संकट जैसी समस्या ने पर्यावरण के संकट में डाल दिया। इससे ग्लो जो कि ग्लोबल वार्मिंग की समस्या पैदा होती जा रही है, ठीक है, जो कहीं न कहीं अतिवृष्टि और अनावृष्टि जैसी आपदाओं को उत्पन्न कर रही है। भूस्खलन और पृथ्वी समुद्री तूफान जैसी आपदाएँ, प्राकृतिक आपदाएँ भारत में बढ़ती जा रही है और मानव की उपभोक्तावादी दृष्टिकोण से अंधाधुंध विकास के लिए प्राकृतिक संतुलन को बिगाड़ रहा है। मानव के यह कार्य प्राकृतिक आपदाओं के प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से आमंत्रण दे रहा है, ठीक है। प्राकृतिक आपदाओं का वर्गीकरण देखेंगे कि उत्पत्ति के आधार पर प्राकृतिक आपदाओं का वर्गीकरण निम्नलिखित रूप से किया जा सकता है। पहला अगर देखिएगा तो मौसमी आपदाएं, इनमें वे प्राकृतिक आपदाएं सम्मिलित की जाती है जो कि मौसमी परिवर्तन के कारण उत्पन्न होती हैं, जैसे चक्रवात हो गया, अतिवृष्टि हो गया, अनावृष्टि और हिमपात। स्थलाकृति इनमें वे प्राकृतिक आपदा सम्मिलित की जाती है जो कि स्थलाकृति स्वरूप में अचानक परिवर्तन होने में उत्पन्न हो जाती है, जैसे भूस्खलन हो गया, हिमस्खलन हो गया, भूकंप, ज्वालामुखी। भारत में ज्वालामुखी सक्रिय नहीं है। इसके बाद देखेंगे जीवों द्वारा उत्पन्न आपदाएँ, ठीक है। इनमें से प्राकृतिक आपदा सम्मिलित की जाती है जो कि जीवों की जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न होती है, जैसे टिड्डी दल का आक्रमण, महामारियाँ, ठीक है, मृत पशु और प्लेग बीमारी इत्यादि। आपदाएँ अब देखेंगे प्राकृतिक आपदा प्रबंधन से संबंधित कुछ प्रावधान, जैसे कि प्रबंधन वे कार्य हैं जो कि आपदा का संकट विनाश निवारण हेतु किए जाने की जो प्राकृतिक आपदाओं से जो संकट की घड़ी आती है उसका जो मुकाबला करने के लिए जो लिए देश का समाज का प्रबंधन के क्षेत्र में बहुत जिम्मेदारी व ईमानदारी से हिस्सा लेना लेता लेना होता है। और प्रबंधन से यह आशय और संकट के राहत पाने के लिए प्रत्येक स्तर पर जिम्मेदारी निर्धारित है, उनके अनुसार समन्वय कर्तव्य का पालन किया जाना है। देश के समाज के चरित्र का जो चरित्र का परिचय प्राकृतिक आपदा के बाद मानव सेवा के उनके द्वारा किए गया कार्यों को मिलना है, ठीक है, मिलता है। और प्रबंधन को निम्नलिखित कारण प्रभावित करने के लिए है, जैसे आर्थिक स्थिति हो गया, व्यक्ति की सकारात्मक सोच, सहयोग की भावना, सामाजिक ईमानदारी का निष्ठा, भौगोलिक परिस्थिति, परिवहन और संचार के साधनों की स्थिति, जनसंख्या घनत्व, ठीक है, ये सभी संबंधित हैं और प्राकृतिक आपदा के प्रबंधन से। नेक्स्ट हम लोग देखें बाढ़ एवं आपदा प्रबंधन। देखिए भारत के भौगोलिक प्रतिक्षेपण के कारण प्रतिक्षेप के कारण भारत में बाढ़ की बारंबारता ज़्यादा होती है, ठीक है। वर्षा की अनिश्चितता तथा वर्षा के मौसम में अत्यधिक जल प्रवाह बाढ़ के रूप बाढ़ के एक प्रमुख कारण है, प्रमुख कारण के तौर पर विद्यमान है, ठीक है। बाढ़ के कारण जान माल की जो ज़्यादा नुकसान होती है तथा इससे गरीब तबका जो तबका के व्यापक तौर पर भी प्रभावित होते हैं। बाढ़ के कारण प्रकृति को भी नुकसान झेलना पड़ता है। वस्तुतः बाढ़ की स्पष्ट व्याख्या नदी के उफान के समय जल अपने मार्ग को छोड़ते हैं छोड़ते हुए मानव बस्तियों में पहुँच जाता है पहुँच जाना है, ठीक है। बाढ़ का आना अचानक नहीं होता है, बल्कि वर्षा ऋतु में विशेष क्षेत्र में जल जल वाहिकाओं का अधिक जल प्रवाह होने लगता है। इसके अत्यधिक जल प्रवाह के कारण जल जल वाहिकाओं में हटकर मैदान को निचले हिस्सों में भी फैल जाता है। इसके अतिरिक्त बाढ़ आने में कई अन्य कारण भी है, जैसे मैं देखिएगा तो पहला अगर बात करेंगे पॉइंट में तो ज़मीन के जल जो कि अवशोषण की क्षमता कम होना, वनों की विस्तृत तौर पर कटाई, लंबे समय तक वर्षा का ना होना, ठीक है, वर्षा का होना माफ़ कीजिएगा, नदी में बाढ़ का पानी जमा होना एवं नदी का प्रदूषण बढ़ना, बाढ़ बाढ़ का जो निर्माण करना या नदी का प्रवाह को अवरुद्ध करना, कछारी क्षेत्र या नदी तट के करीब मानव मानव अधिवास को बन बढ़ाना, भारी वर्षा के कारण पहाड़ी क्षेत्रों में भी बादल फटने से भी बाढ़ जैसे स्थिति बन जाती है। बाढ़ के कारण कई दुष्परिणाम दिखाई देते हैं, जिसके कारण भारतीय समाज और अर्थव्यवस्था को व्यापक नुकसान उठाना पड़ता है। बिहार, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, पूर्वी उत्तर प्रदेश, गुजरात आदि ऐसे कई राज्य हैं जो कि बाढ़ की बारंबारता से पीड़ित है, ठीक है। इसके कारण इन राज्यों की आधारभूत संरचना जैसे रेल हो गया, ठीक है, सड़कों, पुलों, मानव बस्तियाँ का नुकसान पहुँचता है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बीमारियों का भी प्रकोप ज़्यादा होती है, रहता है। जैसे अगर देखिएगा तो ऐसे क्षेत्रों में जो हेपेटाइटिस, हैजा, अंधशोध, मच्छरों के कारण होने वाली जो बीमारी का खतरा रहता है। अगर बाढ़ का सकारात्मक परिणामों को देखा जाए तो इससे भी खेतों की लाभ होती है। जैसे मैं बाढ़ के कारण जो खेत में उपजाऊ मिट्टी जमा हो जाता है। अगर बाढ़ के पानी का संचय तरी सही तरीका से अगर संचय किया जाए, स्टोर किया जाए, तो इसका तरीके से भी किया जाए तो बाढ़ों की जो जल का संग्रहण है वो वृद्धि के साथ साथ भूमिगत जल में जो वृद्धि होगी, ठीक है, और जिसका जो उपयोग है वो बखूबी तौर पर किया जा सकता है। बाढ़ का प्रबंधन देखेंगे कि बाढ़ प्रबंधन राज्य सूची का विषय है, बिल्कुल सही है। अगर आप देखिएगा तो बाढ़ जो है वह राज्य सूची का विषय है, ठीक है। आपदा की स्थिति में एवं इसके जो प्रबंधन के द्वारा केंद्र सरकार राज्यों की आर्थिक मदद करता है और राष्ट्रीय जल नीति 2012 के तहत बाढ़ प्रबंधन हेतु नीतियाँ का निर्धारण किया गया है, किया गया था, जिसके इसके तहत है। पहला अगर देखिएगा तो नदी द्वारा जो तटबंधों की कटाव को रोकने के लिए योजना बनाना, ठीक है, निगरानी रखना तथा भू आकृति को बिलानियों का सहायता लेकर उसके अनुरूप कार्य करना। दूसरा पॉइंट में देखेंगे बाढ़ को रोकने या बाढ़ द्वारा होने वाली जो क्षति को कम करने के लिए यदि यह अति आवश्यक है बाढ़ का पूर्वानुमान लगाना, ताकि सही समय पर उसे उचित कार्रवाई का माध्यम से जान माल की क्षति जो रोका जा सके, ठीक है, वो कम किया जा सके। फिर नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे हम लोग। नेक्स्ट तीसरा पॉइंट है कि जलाशय को विकास मैदानी क्षेत्रों में इस तरह से रखना चाहिए कि वर्षा ऋतु में बाढ़ के जल के समायोजन कर सके और अवसादन की क्रिया को कम कर सके, ठीक है। बाढ़ की जो बाढ़ के पूर्व तरीके से नियंत्रण करना संभव नहीं है, अतः बाढ़ से निपटने वाली जो पद्धतियाँ को बढ़ा बढ़ावा देना, ठीक है, बढ़ावा देने का प्रयास करना चाहिए। बारंबारता वाले क्षेत्रों में मानचित्रण तथा बाढ़ के निपटाने के लिए जो कार्य योजना का निर्माण तथा समुदायों को जागरूक करने का प्रयास करना चाहिए, ठीक है। बाढ़ की आकस्मिक स्थिति को निपटने के लिए आपातकालीन कार्रवाई, आपदा प्रबंधन योजनाओं को तैयार रखना चाहिए और इन्हें समय समय पर अद्यतन करने रखना आ, कर करते रहना चाहिए, ठीक है। पर्वतीय क्षेत्रों में भू भूस्खलन हो गया, ठीक है, झील जनित बाढ़, ग्लेशियर आदि नियमित तौर पर निगरानी व अध्ययन कार्य होनी चाहिए ताकि कुछ हद तक विषम परिस्थिति में क्षति को कम किया जा सके। अब देखेंगे इस नीतियों के अतिरिक्त अन्य प्रयास के तहत भी क्या इसमें प्रावधान की बात की गई है। अगर हम लोग देखेंगे पहला पॉइंट में, तो पहला पॉइंट में दिया है, पहला पॉइंट में देखेंगे हम लोग <clears throat> तो बाढ़ की स्थिति से पूर्व या बाढ़ की स्थिति में जनता को शीघ्रता के साथ सूचना संप्रेषित करना चाहिए, ठीक है, ताकि इन्फॉर्मेशन से रूबरू हो। और साथ ही साथ बाढ़ के नियंत्रण के लिए प्रशिक्षण स्थानों में स्थापना करना चाहिए तथा स्थानीय लोगों को प्रशिक्षण किया जाना चाहिए ताकि उस तरह से उन सबों को उस संबंधित प्रावधानों में जानकारी का अभाव जानकारी का अभाव न हो, ठीक है। इसके साथ सूचना संचार ऐसे ऐसे व्यवस्था निर्मित की जानी चाहिए कि बाढ़ की स्थिति में भी सुचारू रूप से कार्य कर सके। फोर पॉइंट में है कि बाढ़ के प्रकृति के अनुसार सुरक्षा और सहायक दल की प्रशिक्षित करने के प्रयास करना चाहिए ताकि आवश्यकता पड़ने पर उनकी सेवा जरूरत करना अनुसार तुरंत ली जा सकती है। बिल्कुल सही बात है, अगर जिस टाइम पे अगर ज़रूरत है तो अगर उस तरह के प्रशिक्षण करने से लोगों योज मतलब अपनी योग्यता के रूप में उसे सेवा देने की ज़रूरत आती है तो वहाँ पे आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। रिमोट सेंसिंग तकनीकी के माध्यम से पूर्वानुमान और चेतावनी प्रणाली का मजबूत किया जाए, ठीक है। संरचनात्मक उपाय के तहत जल निकासी का मजबूत बनाना, तटीय सुरक्षा के लिए दीवार बनाने जैसे उपाय तटबंधन के कटाव को रोकने के हेतु उचित नीतियों का क्रियान्वयन करना चाहिए। बाढ़ प्रभावित इलाकों में मानव अधि अधिवास को अनुमति नहीं देनी चाहिए। साथ ही सार्वजनिक उपयोग में स्थलों आदि का निर्माण नहीं करना चाहिए। बाढ़ प्रबंधन और बाढ़ से बनने वाली स्थिति के विषय में लोगों को समय समय तक मतलब समय रहते ही संचेत करना चाहिए, बिल्कुल अलर्ट कर देना चाहिए। ओके, बाढ़ के दौरान हुई क्षति का आकलन करना चाहिए तथा इसकी भरपाई का समुचित प्रयास करना चाहिए, ठीक है। अब देखिए सूखा प्रबंधन से जब किसी भी जब कभी भी किसी मतलब इलाके में पानी की उपलब्धता आवश्यकता से कम हो जाए तो ऐसी स्थिति में सूखा कहते हैं। भारत में भौगोलिक परिस्थिति जो कि जलवायु की परिस्थिति के कारण भारत में कहीं ना कहीं सूखा परिस्थिति बनी रहती है और मौसम विज्ञान द्वारा वर्षा के आधार पर सूखे का वर्गीकरण किया गया है, ठीक है। तो चलिए वर्गीकरण किया है किया गया उस पॉइंट को हम लोग देखेंगे। जब पहला पॉइंट के देखेंगे कि अगर वर्षा 25 परसेंट से कम होता है तो सामान्य, बिल्कुल आप सभी जानते हैं। अगर छब्बीस से पचास परसेंट के मतलब बीच में वर्षा होती है तो मीडियम यानी मध्यम है, और अगर वर्षा पचास परसेंट पचास प्रतिशत या उससे अधिक होती है तो वह अधिक गंभीर है। और भारत कृषि प्रधान देश है, अतः यहाँ कृषि को प्राप्त वर्षा जल के आधार पर सूखे का वर्गीकरण किया जाता है। सूखे की वजह से कृषि के क्षेत्र में सामाजिक क्षेत्र व्यापक तौर पर प्रभावित होता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो उद्योग में निर्भरता कृषि के क्षेत्र में होने के कारण आर्थिक क्षेत्र में भी व्यापक तौर पर प्रभावित होता है। सूखे के कारण बेरोजगारी, भूखमरी, कई स्वास्थ्य जनित बीमारियाँ बढ़ती है और जो कि बुंदेलखंड क्षेत्र में कर्नाटक हो गया, उड़ीसा, महाराष्ट्र आदि अन्य राज्यों में भी सूखे की चपेट में है और किसानों के द्वारा की जा रही आत्महत्या सूखे प्रभावित क्षेत्रों में ज़्यादा है। उदाहरण के तौर पे देखेंगे तो विदर्भ जो कि महाराष्ट्र है और जल की पर्याप्त उपलब्धता व सही समय के इसकी जो प्राप्ति है सुनिश्चित कर सूखे जैसे आपदा को निपटा जा सकता है। जल का व्यापक स्रोत वर्षा है और अतः जल संग्रहण की तकनीक को बढ़ावा देना चाहिए। जल संचय का अनिवार्य सभी के लिए होना चाहिए तथा परंपरागत जल संचय विधि को बढ़ावा देना चाहिए। उदाहरण के तौर पर कुएँ, तालाब, पोखर, झाल झालरा आदि को बढ़ावा देनी चाहिए। अगर बात करेंगे पॉइंट में तो पानी का जो रिसाइकल होता है मतलब फिर से उसे उपयोग करने की जो परंपरा है वह करना चाहिए ताकि जल के संरक्षण में काफ़ी मददगार हो साबित हो हो सकता है। और शहरों के व्यापक तौर पे जो जल दुरुपयोग हो जाता है, दुरुपयोग होता है, अगर उसे प्रदूषित जलों में कृत्रिम तरीके से स्वस्थ किया जाए तो उसे उस जल को जो प्रयोग है सिंचाई के क्षेत्र में सिंचाई के क्षेत्र के साथ साथ अन्य क्षेत्र में भी किया जा सकता है। ठीक है, पॉइंट फिर देखेंगे कि वर्षा में कमी होने के कारण एक प्रमुख कारण वनावरण भी है। वनावरण की कमी भी होना यह स्पष्ट है कि वन वर्षा कराने की सहायता है। अतः विभिन्न कार्यक्रमों में नीतियाँ के माध्यम से वनाकरण की जो बढ़ाने की प्रयास करना चाहिए, इससे पर्यावरण के क्षेत्र में सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। प्राकृतिक, अब देखिएगा नेक्स्ट में कि पृथ्वी में पानी की जो विशाल उपलब्धता सागरीय जल के रूप में है और किंतु यह मानव के उपयोग के लिए उपयुक्त नहीं है। अगर तकनीक के माध्यम से सागरीय जल के मानव उपयोग हेतु बनाया जाए तो बहुत बड़े स्तर पर समस्या का हल किया जा सकता है। बिल्कुल सही है। जन समुदाय की जागरूकता करके भी जल संचय को बढ़ावा जा, बढ़ाया जा सकता है। साथ ही सरकारी सहयोग के वाटर और हार्वेस्टिंग जैसे उपयुक्त तरीके से बढ़ावा दिया जा सकता है। कृषि के क्षेत्र में ऐसे उन्नत बीजों का उपयोग करना चाहिए जिसके विकास में कम जल की आवश्यकता है। बिल्कुल अगर आप देखेंगे तो उसमें भी बहुत तरह के फैक्टर प्रोडक्ट रहते हैं जो कि कम जल से ही ज़्यादा उपजाऊ हो जाते हैं। तो इस तरह से प्रावधान की जाने की आवश्यकता की जाती है। ठीक है, अब देखेंगे चक्रवात। चक्रवात भारत के तटवर्ती क्षेत्रों में प्रभावित करने वाला प्रमुख आपदा है। बिल्कुल, यह एक प्रकार का हिंसक तूफान है। यह एक प्रकार का ही तेज और बहुत ही उच्च वेग वाली जो हवाएँ हैं जो कि निम्न वायुमंडलीय दबाव को शांत केंद्र के चारों ओर तीव्रता से घूमती है और यह शांत क्षेत्रों में प्राय आगे की ओर बढ़ता है, जिससे हवा का बल है वह थर्टी फोर समुद्री मील या सिक्सटी थ्री किलोमीटर प्रति घंटा के अधिक होता है और चक्रवात अचानक ही घट, अचानक ही घटित होता है, जबकि इनका जो बनने की जो है अति देखिएगा समय तो लंबा रहता है, ठीक है ना, बट घटता है इमीडिएटली। ओके, अब देखेंगे चक्र, जो कि चक्रवात के प्रस्ताव प्राय तेज हवा होती है और जिसके कारण तटवर्ती क्षेत्रों में भी बाढ़ भी आ जाती है। समुद्र का जो अधिक गर्म तापमान, उच्च सापेक्षिक आर्द्रता, वायुमंडलीय अस्थिरता का आपस में संयोजन उष्णकटिबंधीय चक्रवात का प्रमुख कारण है। बिल्कुल, भारत के लगभग देखिएगा तो पचहत्तर से सोलह किलोमीटर तटरेखा के विश्व के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उठने वाली जो लगभग दस प्रतिशत चक्रवात का झेलना पड़ता है, दस प्रतिशत। इस क्षेत्र का लगभग सेवेंटी वन प्रतिशत भाग दस राज्य जैसे गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पुडुचेरी हो गया, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में आती है। अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप पर भी चक्रवात का संकट बना रहता है। ठीक है, कहाँ कहाँ पे? अंडमान निकोबार और द्वीप लक्षद्वीप पर भी।
संकट का बना रहता है, चक्रवात का संकट बना रहता है। बंगाल की खाड़ी तथा अरब की अरब सागर में औसतन पाँच या छः उष्णकटिबंधीय चक्रवात बनते हैं और वे भारत तटीय, ठीक है, भारतीय तटीय के टकराव से मानसून के बाद चक्रवात अक्सर आते हैं और आमतौर पर उसकी जो तीव्रता है अधिक विनाशकारी होती है। चक्रवात के प्रभाव देखेंगे कि चक्रवात अपने तेज हवाओं से बड़ी बड़ी इमारत और जो कि ढांचों को बर्बाद करने में गंभीर नुकसान करने के लिए पहचाना जाता है। चक्रवात तूफान के साथ आने वाली तेज़ हवाएँ इमारत, आवासों, संचार तंत्र और पेड़ों को नुकसान पहुंचाती है, जिससे जान माल की नुकसान होता है। चक्रवात से जुड़ी मूसलाधार वर्षा नुकसान का मुख्य कारण होती है और वर्षा के अभूतपूर्व बाढ़ को जन्म देता है। तूफान के बाद ही, तूफान के बाद की वर्षा उन लोगों के लिए एक गंभीर समस्या बन जाती है जो चक्रवात के कारण बेघर हो जाते हैं। बिल्कुल उन लोगों की काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ती है जिसके पास घर नहीं है, मतलब बेघर होते हैं, ठीक है। चक्रवात होने वाली जो भारी बारिश और बड़े पैमाने पर मिट्टी के कटाव और तटवर्ती तटबंधों को कमज़ोर करता है। समुद्र के तटवर्ती क्षेत्रों में आए चक्रवात के समुद्र सतह में वृद्धि होती है और जिसके कारण समुद्र का पानी तट के नीचे वाले क्षेत्र में डूब देता है, डुबो देता है, जिसके मानवीय जीवन का नुकसान पहुंचाती है। इसके अतिरिक्त देखिएगा तो तटवर्ती क्षेत्रों में वनस्पति के नुकसान पहुंचाती है। तटवर्ती क्षेत्रों में निचले इलाकों में समुद्र का खारा जल के भरने के कारण मिट्टी की उर्वरक शक्ति भी कम हो जाती है तथा पीने योग्य जल की आपूर्ति पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। चक्रवात के प्रबंधन देखेंगे। चक्रवात संभावित क्षेत्र में पहचान करनी चाहिए क्योंकि चक्रवात आने के बाद समय नहीं मिलता है, ये सही बात है। अगर कोई ऐसे क्षेत्र इसके चपेट में आ जाता है तो कई आ, कम समय में ही पूरे क्षेत्र को तबाह कर देती है। अतः भारत में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग चक्रवातों की घटनाओं के अनुमान लगाने का कार्य करता है। इसरो ने ओशन सेट टू में विकिरमानी आंकड़ों के निर्मित आयु, ठीक है, प्रतिमानों के प्रयोग द्वारा एक ऐसे मॉडल तैयार किया है जो कि कम दबाव कम दबाव को चक्रवात के बदलने से पूर्व ही उसका पूर्वानुमान लगा जा सकता है, मतलब पहले ही उसका अनुमान लगाया जा सकता है, ठीक है। समय समय पर भारतीय सेना भी चक्रवात की तबाही को बचाने के लिए तैयार की गई है। और इसके अलावा देखिएगा तो जो आपका नेशनल डिजास्टर है एन डी आर एफ राहत के लिए कार्यों के लिए जिम्मेदार है, यानी रिस्पॉन्सिबल है और अपना ड्यूटी मेंटेन करते हैं। भारत के तटवर्ती राज्यों में देखेंगे जैसे उड़ीसा, आंध्र प्रदेश क्रमशः फैलिन व हुदहुद, है ना, जैसे विनाशकारी चक्रवात आए जिसमें जान माल की भा, भारी क्षति हुई है, ठीक है। अब इसके बाद देखेंगे भूस्खलन, ठीक है ना। अब देखिए भूस्खलन मिट्टी तथा चट्टानों की ढलान पर ऊपर से नीचे, ठीक है ना, ऊपर से नीचे और से खिसकने और लुढ़कने तथा गिरने की प्रक्रिया या प्रोसेस को ही मतलब भूस्खलन कहते हैं। भूस्खलन यदि बहुत ही बड़े पैमाने, बड़े परि, परिणाम में होता है तो इस क्षेत्र को गड़गड़ाहट की आवाज़ धीरे धीरे शुरू होती है और बाद में तेज़ आवाज़ के साथ मलबा नीचे की ओर गिरता है। भूस्खलन के कारण अगर हम लोग देखेंगे तो भूस्खलन के लिए किसी एक कारण की उत्तरदायी नहीं माना जाता है, अपितु और कई कारण मिलकर भूस्खलन जैसी आपदा को जन्म देती है। भूस्खलन के लिए उत्तरदायी कारणों को दो वर्गों में रखा गया है। अगर पहला हम लोग देखेंगे वर्ग तो एक बांटा गया है प्राकृतिक कारण, ठीक है। इसमें चट्टानों की संरचना, भूमि की ढाल, चट्टानों की वलन और घर्षण, वर्षा की मात्रा, वनस्पति का आवरण आदि कारण प्रमुख हैं। नवीन मोड़दार पर्वतीय क्षेत्रों में भूस्खलन अधिक होते हैं क्योंकि वहाँ उत्थान की सतत प्रक्रिया के कारण चट्टानों की जोड़ कमज़ोर होते रहते हैं और वह ढाल भी अधिक होती है। ऐसे में यदि वर्षा तीव्र हो जाए तो वह स्नेहक का काम करती है। कमज़ोर जोड़ों पर भी चट्टानों के नीचे को खिसकने लगती है और खिसकने लगती है और वह वर्षा जल की मात्रा बढ़ने की फिसल कर नीचे गिरती है। गुरुत्वाकर्षण बल इसके सहयोग करता है और यह ढाल तीव्र होता है और गुरुत्वाकर्षण बल की ओर से बढ़ जाता है और ढाल को 45 डिग्री से अधिक कोण पर होते हैं, वहाँ भूस्खलन अधिक तीव्र होती है। पश्चिमी घाट में कोंकण जो रेल मार्ग पर वर्षा ऋतु में भूस्खलन इसलिए अधिक होता है क्योंकि पर्वतीय क्षेत्रों में नदी का अपरदन शक्ति अधिक होती है और नदी किनारों पर अपरदन से उनके जो ऊपरी क्षेत्र है वो भूस्खलन होता है। अब मानवीय कारण में देखेंगे तो भूस्खलन जैसी जो प्राकृतिक आपदा को मानव ने अनियंत्रित विकास के लिए अनियंत्रित विकास के कारण और अधिक बढ़ा अधिक बढ़ा दिया है। कागज़ व इमारती लकड़ी के लिए वनों का अतिदोहन किया है, ठीक है। इस इस वन विनाश में चट्टानों की मिट्टी पर भी वृक्षों की जड़ें और अपनी मजबूत पकड़ को छोड़ देती है और अतः मृदा अपरदन मृदा अपरदन प्रारंभ हो जाती है। यही मृदा अपरदन धीरे धीरे भूस्खलन का रूप ले लेती है और सड़कें, रेल मार्ग और सुरंगों के निर्माण तथा खनन के रूप में मानव भूस्खलन को बढ़ावा देती है। पर्वतीय क्षेत्रों में आवागमन मार्गों के निर्माण में पर्वतों पर वे वनों व मिट्टी की बहुत बड़ी मात्रा में हटाया जाता है और यह पदार्थ नीचे की ओर सरक कर भूस्खलन की मात्रा बढ़ाते हैं। भूस्खलन के पर्वत पर्वत क्षेत्रों में देखेंगे, पर्वत क्षेत्र भारत के भारत में भूस्खलन हिमालय क्षेत्रों में अधिक होता है। इसके बाद पश्चिम घाट पश्चिमी घाट क्षेत्र में है और इन क्षेत्रों में जहाँ नदियों की प्रवाहित प्रवाहित प्रवाह क्षेत्र है वहाँ भूस्खलन अधिक होते हैं। पूर्वोत्तर भारत में जब पूर्वोत्तर भारत और साथ साथ जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में जहाँ नई सड़कों का निर्माण कार्य हुआ है, इन क्षेत्रों में भी भूस्खलन अधिक होते हैं और समुद्री किनारे के सागरीय लहरों के अपरदन के कारण भूस्खलन होते हैं और कोंकण तट इसके पर जो प्रमाण है वो देखे जा सकते हैं। भूस्खलन का संकट देखेंगे, भूस्खलन कि भूस्खलन जो कि भूस्खलन भूकंप की तरह ही महाविनाशकारी आपदा नहीं है, लेकिन जब कभी भी भूस्खलन होता है तो वह विनाश तो करता ही है और करता ही है और कहीं यह नदियों के मार्ग में अवरुद्ध कर लेती है, ठीक है, मार्ग में अवरुद्ध कर लेता है और तो ऐसी आवागमन को मार्गों को अवरुद्ध कर देता है। मार्ग अवरुद्ध होने से जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता है और मार्ग जो कि मांग और पूर्ति के संतुलन बिगड़ जाता है। अतः भूस्खलन होते ही पहले मार्ग को खोला जाता है ताकि आवागमन के अवरुद्ध होने से जो संकट खड़े हुए उन्हें दूर किया जा सकता है। जब जब कभी भूस्खलन आबादी वाले क्षेत्रों में होता है तो उससे जन व धन दोनों की हानि होती है और लोग मकान के मलबे के ढेर में दब जाते हैं। देखिएगा एक घटना जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में नीलगिरी की पहाड़ियों पर हुई भूस्खलनों में 40 लोग की मृत्यु हो गई थी, यानी मारे गए थे, ठीक है, और यह सड़क हो गई थी, ठीक है, सड़क टूट गई थी और यह कई मकान ढह गए थे, ठीक है। इसके यह वर्ष उत्तराखंड के भूस्खलनों में जन धन की भारी हानि हुई थी। अब देखिएगा कि भारत में होने वाले भयंकर भूस्खलन, जैसे में अगर हम देखेंगे तो उन्नीस सौ इकहत्तर में जो कि अलकनंदा उत्तराखंड में हुआ था, भूस्खलन से अस्थायी बाँध और, और टूटने में कई गाँवों को क्षतिग्रस्त हुआ था। उन्नीस सौ तिरानवे में देखिएगा तो नैनीताल उत्तराखंड में मूसलाधार वर्षा के कारण भूस्खलन के एक सप्ताह तक नैनीताल क्षेत्र में गाँव की बाहरी दुनिया को स, क, से कटे रहे और सड़कें क्षतिग्रस्त। अब देखिए उन्नीस सौ तिरानवे में तो जो नीलगिरी की पहाड़ी जो कि तमिलनाडु, ठीक है, यहाँ पे भू मूसलाधार वर्षा के बाद भूस्खलन के लगभग चालीस लोग मारे गए थे, ठीक है। इसके बाद देखिएगा तो उन्नीस सौ अंठानवे में जो कि मालपा गाँव वर्तमान में उत्तराखंड है, जो कि तीन सौ अस्सी लोग की मृत्यु हुई थी। दो हज़ार तेरह में केदारनाथ उत्तराखंड में भी इसी से क्षतिग्रस्त होने के बावजूद 500 लोग की मृत्यु हुई थी। अब देखेंगे कई बार भूस्खलनों में नदियों के मार्ग अवरुद्ध हो जाते हैं तथा वहाँ की अस्थायी अस्थायी झील बन जाती है। यह झील तब कभी टूटती है जब तो बाढ़ के धन जन धन की हानि होती है। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारी भूस्खलन के अलकनंदा नदी का उत्तराखंड पर अस्थायी झील बन गई है और जो कि उसके टूटने से बेला बेला बेलाकुची गाँव पूरा पूरा बह गया था, ठीक है। अब भूस्खलन के प्रबंधन देखेंगे कि सरकारी सामाजिक स्तर पर भारत में होने वाले जो भूस्खलनों के अध्ययन करने की एक बात स्पष्ट है कि 90 प्रतिशत से अधिक भूस्खलन वर्षा ऋतु में होती है और अतः पर्वतीय क्षेत्रों में कहाँ जहाँ कहीं भी परिवर्तन मार्गों का निर्माण हुआ है उन मार्गों में दोनों और वर्षा जल निकासी का समुच्चय व्यवस्था होनी चाहिए। मार्गों के निर्माण के दोनों को 45 डिग्री के कोण पर ही मलबे को निर्माण के दौरान भी हटा देना हटा देना चाहिए, ठीक है, हटा देना चाहिए। यदि हटाया हटाना संभव न हो तो मजबूत दीवार बनाकर चट्टानों की सहारे दे देनी चाहिए, ठीक है। और गाँवों की बसावट भूस्खलन से नि, निरापद क्षेत्रों में भी किया जाए और यातायात मार्गों पर भूस्खलन क्षेत्रों में चेतावनी संकेत लगाए गए। अब देखिए व्यक्तिगत स्तर में देखिएगा तो स्वयं को वाहनों पर जा पर जाते समय यदि भूस्खलन संभावित क्षेत्र वर्षा प्रारंभ हो गई तो वाहन को एक किनारे पर रोक दिया जाए और पर्वतीय क्षेत्रों में मकान मजबूत और धरातल पर बनाया जाए। पर्वतीय क्षेत्रों में नदी तटों पर मकान न बनाया जाए और भूस्खलन के मार्ग में अवरुद्ध होने पर फंसे हुए व्यक्ति को हर तरह की संभव मदद की जाए और आवागमन के मार्गों पर भी यदि भूस्खलन हुआ तो संभावित विभाग संबंधित विभाग को नागरिक जो उसे सूचित करने की करनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए ये सेशन कंप्लीट हुआ और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आई होप सेशन अच्छा लगा होगा। थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद।